हेलो एवरीवन, ग्राम सेवक के एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुके हैं आज। जैसा कि आपको पता है कि ये एग्ज़ाम है, ये चार शिफ्टों के अंदर हुई है और पेपर आप सभी ने दिया है और आप सभी ने पेपर का लेवल भी देखा है कि पेपर का लेवल किस हद तक आया है। तो दोस्तों, इस बार जो वीडियो का पेपर हुआ है, चाहे वो कोई भी शिफ्ट हो, शिफ्ट वन हो, चाहे शिफ्ट टू हो, चाहे शिफ्ट थ्री हो या शिफ्ट फोर हो, सभी शिफ्टों में जो पेपर आया है उसका लेवल वो हाई आया है। कैसा आया है? हाई आया है। उसमें जो क्वेश्चंस हैं, जीके की बात करूँ तो जीके के क्वेश्चन भी इतने घुमा घुमा के आए हैं कि पूछो मत आप। यानी नॉर्मल जो आपने पढ़ाई की होगी या ये मान लो कि आपने जोर लगा के मेहनत भी की होगी, तो जोर मारकर आप ज़्यादा से ज़्यादा, अब मैं इंटेलिजेंट से इंटेलिजेंट बच्चे की बात करूँ तो वो भी लगभग सिक्सटी प्लस ही अटेम्प्ट कर पाया होगा, ऐसा पेपर आया है, ऐसा आपने देखा होगा। और बात करें मैथ वाले पोर्शन की, तो मैथ के अंदर जो मटेरियल आया है उसके अंदर क्वेश्चंस आए हैं, तो उनमें पाँच से छः क्वेश्चन तो ऐसे आए हैं कि एकदम ऊपर की बात हो, यानी इलेवन ट्वेल्थ मैथ आईआईटी जैसे क्वेश्चन आए हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस मैथ वाले तो बच्चे तो शायद कर पाएँ, लेकिन आर्ट और कॉमर्स वालों के तो बिल्कुल ऊपर की बात है, तो वो तो इनको कर ही नहीं पाएंगे, पाए होंगे, ये मान के चलिए। अब जो वीडियो की कट ऑफ है वो इस पेपर के लेवल पर ही बनेगी, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप अकेले का पेपर हार्ड नहीं हुआ है, सभी का एक साथ पेपर हुआ है, तो इसकी कट ऑफ है वो ज़्यादा हाई नहीं जाएगी, इतना आप निश्चित हो जाए। और दूसरी बात, ये प्री एग्ज़ाम है, तो प्री एग्ज़ाम में कट ऑफ है वो कम ही जाने वाली है। आपको मेंस का मौका दिया जाएगा अगर आप ठीक ठाक नंबर बना लेते हो। तो अब कट ऑफ की बात करते हैं, जो कट ऑफ है वो कितनी रह सकती है। तो सबसे पहले बात करेंगे जनरल कैंडिडेट। जनरल कैंडिडेट और मेल कैंडिडेट की बात करता हूँ मैं। ऐसे कैंडिडेट जो जनरल हैं और मेल हैं, अगर वो साठ से बासठ क्वेश्चंस, सौ में से साठ से बासठ क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाए हैं, तो ये मानिए कि उनका प्री क्लियर है, क्योंकि पेपर का लेवल बहुत हाई था। इतने क्वेश्चन पर भी उनका प्री क्लियर हो जाएगा, मेंस में बैठने का उनका मौका दिया जाएगा। आगे बात करते हैं जनरल फीमेल कैंडिडेट। तो अगर जनरल फीमेल कैंडिडेट सत्तावन से अट्ठावन क्वेश्चन भी अटेम्प्ट कर पाए हैं एकदम करेक्ट, तो उन्हें भी मेंस में बुला लिया जाएगा।
नेक्स्ट कैटेगरी आती है ओबीसी मेल कैंडिडेट। तो ओबीसी मेल कैंडिडेट अगर अट्ठावन से उनसठ क्वेश्चन सौ में से इतने क्वेश्चन भी अटेम्प्ट कर पा रहा है तो ये मानिए कि वो अच्छी कंडीशन के अंदर है, है ना। आगे बात करते हैं ओबीसी फीमेल कैंडिडेट। तो ओबीसी फीमेल कैंडिडेट में अगर चौवन से पचपन नंबर बना पा रहा है क्वेश्चंस, सौ में से चौवन से पचपन क्वेश्चंस एकदम करेक्ट कर पा रहा है, तो उसकी भी क्लियर, उसकी भी जो प्री है एग्ज़ाम ये क्लियर हो जाएगी, उन्हें मेंस के लिए बुला लिया जाएगा। आगे बात करते हैं एससी मेल कैंडिडेट। तो इनकी जो कट ऑफ है वो अड़तालीस से पचास के बीच रहने वाली है, यानी सौ में से अड़तालीस से पचास क्वेश्चन अगर करेक्ट कर दिए तो ये मानिए कि उन्हें मेंस में मौका मिलेगा, क्योंकि पेपर आपने सभी ने देखा है। आगे बात करते हैं एससी फीमेल कैंडिडेट। तो अगर एससी फीमेल कैंडिडेट बयालीस से तैंतालीस क्वेश्चन एकदम करेक्ट कर करेक्ट कर देते हैं सौ में से, तो उन्हें भी मेंस में बैठने का मौका मिलेगा। आगे बात करते हैं एसटी मेल कैंडिडेट। तो ऐसे कैंडिडेट जो एसटी में हैं और मेल हैं, अगर वो तैंतालीस से पैंतालीस क्वेश्चन भी एकदम करेक्ट करके आए हैं तो उन्हें भी मौका मिलेगा, क्योंकि पेपर आप अकेले का टफ नहीं हुआ है, सभी का ऐसा ही पेपर हुआ है, ये मान के चलिए आप। सभी ने एग्ज़ाम दिए तो सभी का एक सा पेपर हुआ है, किसी का अलग नहीं हुआ, तो उस आधार पर इतनी ही कट ऑफ जा सकती है। आगे बात करते हैं एसटी फीमेल कैंडिडेट। तो इनकी जो कट ऑफ है वो चालीस से बयालीस क्वेश्चंस, अगर सौ में से इतने क्वेश्चन भी अटेम्प्ट कर पा रहे हैं एकदम करेक्ट, तो उन्हें भी मेंस में बैठने का मौका मिलेगा। इसके बाद जो कैटेगरी आती है E W S male candidate. तो ऐसे कैंडिडेट जो ई डब्ल्यू एस में हैं और मेल हैं, अगर वो छप्पन से सत्तावन क्वेश्चन एकदम करेक्ट करके आए हैं तो उन्हें भी मौका मिलेगा मेंस में बैठने का, उनकी प्री प्री एग्ज़ाम क्लियर है। और इसके आगे बात करते हैं E W S female candidate. तो अगर E W S female candidate बावन से तिरपन क्वेश्चन एकदम करेक्ट करके आए हैं तो उन्हें भी मेंस का में जाने का मौका मिलेगा, उनकी प्री एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें।